तो चलिए चलते हैं बिना समय गवाए अपने वर्कशॉप में, जहां पर हमारे आर्चर्स साथ रहेंगे आपके और बताएंगे कि किस तरीके से वो ट्रेंड होते हैं खुद और खुद ही अपने arrow रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं आप, ये देखिए कितने सारे arrow हैं जो किसी न किसी तरीके से डैमेज हो रखे हैं। अब हमें इन्हें रिपेयर करना है, लेकिन ऐसे ही बहुत सारे arrow हैं जिनको हमें पहले छटनी करनी पड़ेगी। हमें पहले उनको सिलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन सा arrow हमें यूज करना है और कौन सा arrow हमें अब छोड़ देना है। हर arrow के पीछे अपना समय नहीं खर्च चेक कर लेते हैं।
तो दोस्तों चलिए करना है।
हमारे आर्चर्स देखेंगे और यहाँ पर जो हमारे एरोज हैं इनको हमारे आर्चर्स इसमें से क्लासीफाई करेंगे कि कौन से arrow यूजफुल हैं, कौन से arrow नहीं हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से वो चेक करके चुनाव करेंगे कि किस तरीके से वो arrow यूज में आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं। सबसे पहले वो उनके नॉक पॉइंट का मुआयना करेंगे। अगर वो शाफ्ट एकदम स्ट्रेट है तो उसका वो इस्तेमाल करेंगे, और अगर वो शाफ्ट खराब है, टेढ़ी है, देखिए ये टेढ़ी शाफ्ट दिख रही है, इसको घुमा कर चेक करेंगे, रोल करके, हाँ ऐसे घुमा के चेक करेंगे तो उन्हें पता चल जाएगा कि ये शाफ्ट टेढ़ी है। उसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि कौन से arrow को आपको रीयूज कर सकते हैं और कौन से arrow को आपको छोड़ देना है दोस्तों। तो इसी तरीके से हम सारे एरोस की छटनी कर लेंगे और छटनी करने के बाद में फिर इनको रिपेयर वाले जो arrow हैं उनके लिए हम आगे की तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आर्चर्स, हमारे आर्चर्स ने यहाँ पर ये सभी एरोस सिलेक्ट कर लिए हैं और इसमें से जो खराब arrow हैं वो एरोस यहाँ पर उन्होंने निकाल दिए हैं।
कार्रवाई कर लेंगे।
आप देखिए ये सभी arrow वेस्टेज हैं, इनका हमें यूज नहीं करना है। तो फिर हम इनका क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, इनको स्ट्रैप करके रख देंगे और इनका कभी भी यूज हम नहीं कर पाएंगे। दोस्तों कुछ एरोस को हमें डिस्ट्रॉय करना भी पड़ेगा ताकि हम नए एरोस लेंगे। जितने अच्छे arrow होंगे उनका इस्तेमाल करेंगे तो आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगा, और जितने ही रीयूज रीयूज करके आप arrow इस्तेमाल करेंगे तो आपका उतना परफॉर्मेंस नहीं आएगा। इस बात का भी हमें ध्यान रखना है। इसीलिए आर्चर्स को कोचेस बोलते हैं कि अपने arrow जल्दी से जल्दी आप रिप्लेस कर दो जो खराब हो जाते हैं। तो चलिए, कई बार ऐसा होता है कि बिगनर स्टेज पे आर्चर्स बार बार arrow रिप्लेस नहीं कर सकता, तो ऐसी कंडीशन में आर्चर को वो एरोस को ही रीयूज करना पड़ेगा। अगर वो रीयूज करना चाहता है तो उसके लिए एक ही ऑप्शन है कि अपने एरोस को सिलेक्ट करे और सिलेक्ट करने के बाद में उनको प्रॉपर तरीके से ठीक कर ले। तो अब हम अगले स्टेप पे जाएंगे जिसमें ये बताएंगे कि इन एरोस को कैसे ठीक करना है। दोस्तों आप देख रहे हैं कि अब हम पहले नॉक, टूटे हुए नॉक को कैसे रिप्लेस करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो नॉक है ये फिक्स है, इसको निकालने के लिए आपको पकड़ का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इस तरीके से यहाँ पर जो पकड़ में जो बीच में जो ग्रूव दिया होता है उस ग्रूव में हमें इसे फिक्स कर लेना है, क्योंकि ये गोलाई होती है इसलिए इसे फिक्स करना जरूरी है। और फिर धीरे से प्रेस करना है। प्रेस करिए, प्रेस करने के बाद में दूसरी साइड से प्रेस करना है। हाँ, इस तरीके से हमें प्रेस करना है। जी हाँ, अब दो बार प्रेस करने में ये, ये जो नॉक है ये निकल जाएगा। अब आप नॉक को खींच सकते हैं, घुमाते हुए खींच लेंगे।
देखिए दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीका है एक फिक्स नॉक को जो कि अब टूट चुका है उसे निकालने का। इस तरीके से आप नॉक निकालेंगे तो आसानी से आपका नॉक भी बाहर निकल जाएगा। दोस्तों, इस कंडीशन में आप देख रहे हैं कि इस arrow की जो पॉइंट है, इस पॉइंट को हमें निकालना है क्योंकि arrow डैमेज है। इस पॉइंट का हमें रीयूज करना है। ऐसी कंडीशन के लिए हमें क्या करना है, इसको भी उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए निकालना है। ये आर्चर ने धीरे धीरे घुमाते हुए उसे फिक्स कर, फिक्स जगह को निकाल, लूज कर लिया है और ये देखिए कितनी आसानी से ये arrow का जो पॉइंट है ये हम निकाल सकते हैं दोस्तों। आगे की तरफ खींचते हुए आर्चर निकाल रहा है, आप भी इसी तरीके से धीरे धीरे खींचते हुए निकाल लें दोस्तों। अब हम बात करेंगे फ्लैचेस को किस तरीके से निकालना है। तो आर्चर आप लोग देख रहे हैं कि किस तरीके से हम एरोस के फ्लैचेस और नॉक और पॉइंट हम जोड़ रहे हैं। तो रिपेयर करने के लिए फ्लैचेस का काम काफी संभाल के करना पड़ेगा क्योंकि इनके जो फ्लैचेस हैं आप देख सकते हैं ये तीनों ही फ्लैचेस डैमेज हैं। इनको नए फ्लैचेस यहाँ पर हमें लगाने पड़ेंगे। ऐसी कंडीशन में कटर का इस्तेमाल करते हुए हमें इन्हें निकाल लेना है और थोड़ा सावधानी से काम करना है क्योंकि कटर में कटने की संभावना ज़्यादा होती है और आपको चोट भी लग सकती है। इसीलिए जो ये टेप वाला सिरा है वहां से हम इसे धीरे-धीरे दबाते हुए साफ करते हुए कट कर लेंगे। देखिए अपने आप ही निकल गया। इसी तरीके से बाकी के दोनों पार्ट भी हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर जो फ्लैच लगे होते हैं पहले वाले, उस पर फेवी बॉन्ड का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण उस पर फेवी बॉन्ड पुराना वाला लगा हुआ। अब आप देख रहे हैं कि ये जो arrow है और इसका जो फ्लैचिंग पार्ट है उस पार्ट को हम साफ कर रहे हैं और कटर की मदद से कर रहे हैं। आप चाहें तो रेगमाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो आपके पास कोई चाकू है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी तरीके से हम बाकी के फ्लैचेस भी आर्चर्स हमारे निकाल लेंगे और फिर अगली प्रोसेस हम कर लेंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं कि arrow जब सामने टारगेट पर लगता है या फिर मिस होके किसी जगह पे लग जाता है जिसकी वजह से वो arrow फट जाता है, ऐसी कंडीशन में इस arrow के दो टुकड़े हो जाते हैं, कभी-कभी तो चार टुकड़े भी हो जाते हैं। तो इस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, इसको फेविक्विक लगा के हम जोड़ सकते हैं, लेकिन जोड़ते समय अगर हमने सावधानी नहीं रखी तो ये arrow टेढ़ा हो जाता है। अगर आप देखें तो वैसे भी ये arrow टेढ़ा ही है दोस्तों, देख सकते हैं आप, देख रहे होंगे किस तरीके से ये घूम रहा है और घूमते समय ये टेढ़ा हो रहा है। तो इस टेढ़े arrow को आपको रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस तरीके के टेढ़े arrow आपको इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। हाँ, अब ये टेढ़ा arrow क्या करेंगे, इसको फेंक सकते हैं, लेकिन इसके फ्लैचेस आप चाहें तो रीयूज़ कर सकते हैं। अगर ये फ्लैचेस अच्छे हैं तो आप इस, इस तरीके से दबा के निकाल लें और फ्लैचेस निकल जाएंगे। ये देखिए एक फ्लैच तो मेरा यहाँ पे निकल गया है, यहाँ पे थोड़ा सा कट लगाऊंगा और कट करके मैं निकाल। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से मैं यहाँ पे इसे ये इस पार्ट पे कट लगाऊंगा और इसको साफ करते हुए निकाल लूंगा।
थोड़ा ध्यान से करिएगा क्योंकि कट लगाते हैं तो कटने का डर होता है। थोड़ा रह गया। इस तरीके से मैं ये फ्लैचेस को निकाल लूंगा। एकदम सेफ साफ सुथरा फ्लैचेस हमारा है, इसको हम रीयूज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप जो फटे हुए arrow होते हैं उन्हें किस तरीके से रिपेयर करना है। मैंने यहाँ पर फेविक्विक का इस्तेमाल करते हुए इसे पूरा चिपका दिया है और साथ ही साथ इसके ऊपर से ये टेम्परेरी धागा लगा दिया था। अब ये धागा भी सूख चुका है तो अब ये धागा हम निकाल देंगे और ये arrow जो है, arrow भी तैयार है। देखिए ये धागा अगर हमने निकाल दिया तो arrow की जो स्टिक है ये पूरी तरीके से सीधी हो जाएगी। ये देखिए आप देख सकते हैं ये एकदम सीधी है और हम यहाँ से इसको कट कर लेंगे। और कट करने के लिए हमें जो मार्कर का पेन है उस पेन से यहाँ मार्किंग कर लेंगे और मार्किंग करने के बाद हम इसे अपनी आरी से कट कर लेंगे। तो दोस्तों आपने देखा ये इस तरीके से जो मार्किंग की हुई है, इस मार्किंग वाली जगह से हमें सीधा कट कर लेना है। आप चाहें तो किसी इस तरीके की लकड़ी के पटे का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप टेबल या फिर आपके पास जो सुविधा है उस हिसाब से आप इसे इस्तेमाल करते हुए कर सकते हैं दोस्तों। तो आर्चर्स आप देख सकते हैं कि ये arrow यहाँ से कट गया है और अब हम इसमें पॉइंट आराम से बिठा सकते हैं। तो आर्चर्स आपने यहाँ तक देखा, इस भाग में मैंने आपको बताया कि arrow का सिलेक्शन कैसे करना है, अगर arrow डैमेज है तो उसे रिपेयर किस तरीके से करना है, उसकी तैयारी क्या है वो मैंने आपको बताई। फ्लैचेस कैसे, डैमेज फ्लैचेस कैसे निकालने हैं, उनकी जगह कैसे बनानी है, उसी तरीके से फ्लैचेस के साथ साथ नॉक और पॉइंट को कैसे रिप्लेस करना है, उसको कैसे निकालना है। तो इस तरीके से करते हुए हमारे आर्चर्स पूरा दिन लगा देंगे और पूरे दिन में वो सभी जो वेस्टेज है वो पूरा वेस्टेज निकाल लेंगे और उसको रीयूज करने के लिए तैयारी करेंगे। तो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से वो वेस्टेज से हम रीयूज करके अपने एरोस को तैयार करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ अगले वीडियो के लिए। अगर आप भी चाहें तो हमसे जुड़ सकते हैं, हमें कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो उस क्वेश्चंस के लिए आपको हमारे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करना होगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।